Hello friend, welcome to my YouTube channel let's play with stock market. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे indusind bank के बारे में। फाइनली क्वार्टर थ्री के नतीजे आ चुके हैं और नतीजे जो बाजार ने एक्सपेक्ट किया था उससे काफ़ी बेहतरीन आते हुए देखने को मिल रहा है। जो कि देखा जाए तो आज सुबह में से हमें indusind bank में अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल रही थी और फाइनली जो क्लोजिंग देखने को मिली वो पचास रुपये की तेज़ी के साथ क्लोजिंग देखने को मिली। परसेंटेज में देखा जाए तो तकरीबन छः परसेंट से भी ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिल रही है। तो हम नतीजों के ऊपर पूरा एनालिसिस करेंगे और नतीजों के चलते आपको पॉसिबल नेक्स्ट किस तरह के लेवल और target indusind bank में आते हुए देखने को मिल सकते हैं, कौन से लेवल पे रजिस्टर एंड सपोर्ट आ सकते हैं, उन सभी बातों के ऊपर हम पूरा एनालिसिस करेंगे और रिजल्ट्स का पूरा एनालिसिस आप लोगों के साथ करना चाहूँगा इस वीडियो के माध्यम से। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूलें और चैनल पर नए हैं तो ऐसी जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और अभी तक आपने हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो वीडियो की शुरुआत हम आज के कारोबार के सिचुएशन के साथ करते हैं। तो देखा जाए तो हम एनएसई की वेबसाइट के ऊपर आए हैं और यहाँ पे मैंने indusind bank को सर्च करके रखा हुआ है। आज का कारोबार जो देखने को मिला और जैसा कि आप देख सकते हैं तकरीबन छः परसेंट से भी ज़्यादा की तेज़ी के साथ क्लोजिंग देखने को मिली। प्रीवियस क्लोजिंग हुई थी वो आठ सौ दो रुपये छः पैसे पे प्रीवियस क्लोजिंग हुई थी और आज मुझे ओपनिंग देखने को मिली वो आठ सौ सत्रह रुपये दस पैसे पे ओपनिंग देखने को मिली। बढ़िया सा गैप अप ओपनिंग हुआ और हाई बनाया वो आठ सौ साठ रुपये पिचासी पैसे तक हाई बनाता हुआ indusind bank नजर आया। और लो की बात करें तो आठ सौ पंद्रह रुपये बासठ पैसे के आसपास लो देखने को मिला, जो कि ये लो हमें सुबह में मॉर्निंग में ही देखने को मिल चुका था। उसके बाद कंटिन्यूसली बढ़िया तेज़ी ही देखने को मिली है और फाइनली जो क्लोजिंग देखने को मिली वो ऑलमोस्ट हाई के आसपास ही देखने को मिल रही है। और डिलीवर परसेंटेज की बात करें तो जो क्वांटिटी ट्रेड हुई है वो तकरीबन एक करोड़ तिरानवे लाख पाँच हज़ार क्वांटिटी ट्रेड होती हुई देखने को मिल रही है, जिसमें से डिलीवर क्वांटिटी की बात करें तो चौबीस लाख बयासी हज़ार क्वांटिटी हमें डिलीवर क्वांटिटी देखने को मिल रही है। कुछ खास ज़्यादा डिलीवरी यहाँ पे हमें देखने को नहीं मिल रही है और डिलीवर परसेंटेज निकल के आ रहे हैं वो तकरीबन बारह परसेंट के से भी ज़्यादा के डिलीवर परसेंटेज देखने को मिल रहे हैं। तो intraday में दोस्तों पोजीशन स्क्वायर ऑफ हो चुकी है। तो यहाँ पे हमें नेगेटिव पॉइंट आता हुआ देखने को मिल रहा है कि रिजल्ट्स इतना बढ़िया देखने को मिल रहा है फिर भी खरीदारी होती हुई नज़र नहीं आ रही है। तो दोस्तों आपको ऐलर्ट रहने की अभी भी ज़रूरत है। तो जो रिजल्ट्स निकल के आया है उसके ऊपर एक नज़र कर लेते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हम indusind bank के क्वार्टर थ्री के नतीजों के ऊपर आ चुके हैं और यहाँ पे मैंने पीडीएफ फाइल को ओपन कर लिया है और क्वार्टर थ्री के नतीजे आप लोगों के सामने हैं। यहाँ पे आपको जो सारी वैल्यूज़ देखने को मिलेगी वो इन लैक्स में देखने को मिलेगी, लेकिन हम इसको कन्वर्ट करेंगे इन करोड़ में।
तो यहाँ पे दोस्तों आपको क्वार्टर थ्री के नतीजे देखने को मिलेंगे, यहाँ पे आपको क्वार्टर टू के नतीजे देखने को मिलेंगे और यहाँ पे आपको पिछले साल क्वार्टर थ्री के नतीजे देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे हम देखेंगे क्वार्टर एंड क्वार्टर किस तरह के नतीजों में डिफरेंस देखने को मिलता है और ईयर ऑन ईयर किस तरह के डिफरेंस देखने को मिल रहा है और किस तरह का परफॉर्मेंस हमें indusind bank में देखने को मिल रहा है। और इसके बाद हम जानेंगे कि परफॉर्मेंस के चलते share price के ऊपर किस तरह का इंपैक्ट हमें आगे आने वाले दिनों में देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे अगर हम टोटल इनकम की बात करें तो इस क्वार्टर में यहाँ पे जो टोटल इनकम देखने को मिल रही है क्वार्टर थ्री में वो तकरीबन आठ सौ अट्ठासी करोड़ का टोटल इनकम रहा है, जो कि पिछले क्वार्टर की बात करें तो आठ सौ तिहत्तर करोड़ का टोटल इनकम रहा था। तो यहाँ पे हमें क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे तकरीबन पंद्रह करोड़ के आसपास का टोटल इनकम डिक्लाइन आता हुआ देखने को मिल रहा है। तो कुछ बड़ा यहाँ पे हमें डिफरेंस देखने को नहीं मिल रहा है। अगर हम पिछले साल क्वार्टर थ्री की बात करें तो तकरीबन 907 करोड़ के आसपास का टोटल इनकम रहा था। तो यहाँ पे देखा जाए तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी तकरीबन 20 करोड़ का यहाँ पे हमें टोटल इनकम डिक्लाइन नजर आ रहा है। तो कुछ बड़ी यहाँ पे हमें गिरावट देखने को नहीं मिल रही है टोटल इनकम में, ऑलमोस्ट कह सकते हैं कि फ्लैट ही हमें इनकम देखने को मिल रही है। और अगर हम एक्सपेंस की बात करें तो indusind bank ने किस तरह के खर्चे किए हैं वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। क्वार्टर थ्री की बात करें तो पाँच सौ बयानवे करोड़ का हमें खर्चा देखने को मिल रहा है क्वार्टर थ्री में, जो कि क्वार्टर टू की बात करें तो तकरीबन पाँच सौ सतासी करोड़ का खर्चा किया था। तो यहाँ पे हमें क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे तकरीबन चार से पाँच करोड़ का खर्चा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। ऑलमोस्ट हमें फ्लैट ही खर्चा नजर आ रहा है, जो कि यहाँ पे हमें इनकम भी कहीं ना कहीं फ्लैट ही देखने को मिल रही थी। और अगर हम पिछले साल क्वार्टर थ्री की बात करें तो छः सौ इकतीस करोड़ का खर्चा रहा था पिछले साल। तो यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे तकरीबन 40 करोड़ के आसपास का खर्चा बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। तो देखा जाए तो यहाँ पे हमें इनकम भी कहीं ना कहीं बढ़ती हुई नज़र आई थी, जिसके चलते खर्चा भी यहाँ पे हमें बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। तो ऑलमोस्ट कह सकते हैं कि यहाँ पे अच्छा खासा ही परफॉर्मेंस हमें देखने को मिल रहा है खर्चे में यानी एक्सपेंस में। और यहाँ पे प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पे जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकल के आ रहा है बिफोर टैक्स, यहाँ पे बिफोर टैक्स बिफोर प्रोविजनिंग यहाँ पे जो प्रॉफिट देखने को मिल रहा है तकरीबन दो सौ छन्नू करोड़ का यहाँ पे हमें प्रॉफिट देखने को मिल रहा है, जो कि यहाँ पे ये जो इनकम है उसमें से अगर इन खर्चों को आप माइनस कर दोगे तो यहाँ पे आपको ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखने को मिल जाएगा। जो कि देखा जाए तो क्वार्टर टू की बात करें तो दो सौ पिचासी करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट रहा था। इस इनकम में से अगर इन खर्चों को माइनस करते हैं तो यही हमें ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकल के आ जाएगा तकरीबन दो सौ पिचासी करोड़ के आसपास का, जो कि पिछले साल की बात करें तो 275 करोड़ का हमें ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखने को मिला था। तो यहाँ पे हमें क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे भी कहीं ना कहीं ऑपरेटिंग प्रॉफिट बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है और ईयर टू ईयर भी हमें यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है, जो कि ये एक अच्छा और पॉजिटिव पॉइंट यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है, जिसके चलते हमें कहीं ना कहीं प्रॉफिट में भी बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। और जैसा कि आप देख सकते हैं, अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करें तो आफ्टर टैक्स यहाँ पे जो नेट प्रॉफिट निकल के आ रहा है वो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं तकरीबन तिरासी करोड़ का हमें नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है indusind bank में क्वार्टर थ्री में, जो कि क्वार्टर टू की बात करें तो छियासठ करोड़ का हमें नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा था। तो यहाँ पे मैं क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे प्रॉफिट में अच्छी खासी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। और यहाँ पे अगर हम पिछले साल क्वार्टर थ्री की बात करें तो तकरीबन 130 करोड़ का नेट प्रॉफिट रहा था। तो यहाँ पे हमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे काफ़ी कम यहाँ पे नेट प्रॉफिट देखने को मिल रहा है, जिसके चलते आज देखा जाए तो हमें खरीदारी भी देखने को नहीं मिल रही थी indusind bank में, अच्छी खासी डिलीवरी भी देखने को नहीं मिली है। तो मुझे भी लगता है कि अभी भी कहीं ना कहीं indusind bank के ऊपर आपको प्रेशर देखने को मिल सकता है, जो कि यहाँ पे नेट प्रॉफिट काफ़ी डिक्लाइन आता हुआ हमें देखने को मिल रहा है। और अगर हम ईपीएस की बात करें तो अर्निंग पर शेयर रेशो यहाँ पे जो ईपीएस निकल के आ रहा है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। इस क्वार्टर की बात करें तो तकरीबन दस रुपये छन्नू पैसे का यहाँ पे हमें ईपीएस देखने को मिल रहा है, यानी कंपनी को पर शेयर पे तकरीबन दस रुपये छन्नू पैसे का प्रॉफिट हो रहा है। जो कि यहाँ पे क्वार्टर टू की बात करें तो नौ रुपये उनतीस पैसे का अर्निंग पर शेयर रेशो देखने को मिला था। तो यहाँ पे मैं क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे तो ऑलमोस्ट फ्लैट ही ईपीएस नज़र आ रहा है, जो कि पिछले साल की बात करें तो तकरीबन अठारह रुपये बयासी का ईपीएस रहा था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे यहाँ पे ईपीएस काफ़ी कम देखने को मिल रहा है, यानी ऑपरेट जो कि अर्निंग पर शेयर रेशियो काफ़ी कम नज़र आ रहा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। तो ओवरऑल देखा जाए तो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे जो रिजल्ट्स रहा है वो ऑलमोस्ट फ्लैट ही रहा है, जो कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कुछ ऐसे पॉइंट है जहाँ पे हमें कुछ नेगेटिव पॉइंट देखने को मिल रहे हैं, जैसा कि नेट प्रॉफिट काफ़ी डिक्लाइन हमें देखने को मिल रहा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। तो इस तरह के यहाँ पे रिजल्ट्स रहे हैं, जो कि यहाँ पे कुछ ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स देखने को नहीं मिले हैं, फिर भी आज हमें अच्छी खासी तेज़ी indusind bank में देखने को मिली थी। तो, तो मुझे भी लगता है कि यहाँ से कोई बड़ी तेज़ी आपको indusind bank में देखने को नहीं मिलेगी, कहीं ना कहीं अभी भी प्रेशर बना हुआ है indusind bank में। तो आगे क्या लेवल और टारगेट हमें indusind bank में देखने को मिल सकता है, क्या रजि कौन से लेवल पर रजिस्ट्रेशन एंड सपोर्ट आ सकता है, उन सभी बातों के ऊपर पूरा एनालिसिस करते हैं चार्ट के ऊपर। तो दोस्तों वीडियो के साथ बने रहे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हम ZERODHA के प्लेटफॉर्म के ऊपर आए हैं और यहाँ पे मैंने indusind bank का चार्ट ओपन किया हुआ है और ये चार्ट मैंने यहाँ पे वन डे के टाइम फ्रेम पे ओपन किया हुआ है और यहाँ पे मैंने कुछ लाइनें ड्रॉ करके रखी है और लेवल्स भी आइडेंटिफाई करके रखे हैं, जिसके माध्यम से हम जानने की कोशिश करते हैं कि आगे किस तरह के लेवल और टारगेट हमें indusind bank में देखने को मिल सकते हैं। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप ZERODHA में या तो फिर UPSTOX में अपना अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और देखा जाए तो अच्छी खासी गिरावट के बाद हमें कहीं ना कहीं सात सौ नब्बे के रुपये के आसपास संभलता हुआ indusind bank नजर आया था और आज रिजल्ट के चलते हमें बढ़िया तेज़ी भी देखने को मिली थी, जो कि यहाँ पे देखा जाए तो मैं चार्ट को थोड़ा जूम करना चाहूँगा। और जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे डोजी कैंडल बनाया और उसके बाद यहाँ पे हमें एक रिवर्सल आता हुआ देखने को मिला। उससे पहले भी कहीं ना कहीं एक डोजी कैंडल बनाया था और उसके बाद हमें रिवर्सल देखने को मिला था। तो यहाँ पे दोस्तों डोजी कैंडल के बाद रिवर्सल आता है वो शायद आपको पता ही होगा, जो कि कह सकते हैं कि रिवर्सल भी आ सकता है या तो फिर और गिरावट भी हो सकती है, दो सिग्नल हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हमें रिवर्सल का सिग्नल आता हुआ नज़र आ रहा है। और यहाँ पे दोस्तों देखा जाए तो मैंने एक ट्रेड लाइन भी ड्रॉ की है, जैसा कि आप देख सकते हैं। अगर indusind bank इस ट्रेड लाइन के ऊपर क्लोजिंग देखता है तो मुझे लगता है कि फिर यहाँ पे आपको तेज़ी का माहौल देखने को मिल सकता है, जो कि यही trade line as a resistance की तरह रिएक्ट होती हुई हमें नज़र आएगी। और उससे पहले भी यहाँ पे देखा जाए तो आठ सौ साठ रुपये के आसपास का रजिस्टेंस लेवल है, तो ऊपर के लेवल पे दो रजिस्टेंस लेवल है। अगर इन दोनों रजिस्टेंस लेवल को ऊपर निकलता है तभी आपको indusind bank में एक बड़ी तेज़ी की आप उम्मीद कर सकते हैं। और देखा जाए तो आज वॉल्यूम भी अच्छा खासा देखने को मिला था, लेकिन डिलीवरी होती हुई नज़र नहीं आई थी। intraday में ही लोगों ने अपनी पोजीशन स्क्वायर ऑफ कर दी थी। और उसके ऊपर यहाँ पे देखा जाए तो दूसरा रजिस्टेंस लेवल निकल के आ रहा है वो तकरीबन नौ सौ बीस रुपये का और उसके ऊपर नौ सौ तिहत्तर रुपये का। तो ऊपर के लेवल पे तीन रजिस्टेंस लेवल और एक ट्रेड लाइन, इन लेवल को दोस्तों आप ऊपर के लेवल पे वॉच आउट कर सकते हो। और नीचे के लेवल पे सपोर्ट लेवल जैसा मैंने आपको बताया सात सौ नब्बे का, और उसके नीचे जो दूसरा सपोर्ट लेवल निकल के आ रहा है वो तकरीबन सात सौ पैंतालीस का। तो मुझे नहीं लगता है कि इतनी कोई बड़ी गिरावट देखने को मिले, लेकिन रिजल्ट्स जिस तरह से नज़र आ रहे हैं मुझे, तो हो सकता है आपको थोड़ा बहुत इसी रेंज के अंदर साइडवेज मूवमेंट करता हुआ indusind bank नज़र आ सकता है। और यहाँ पे अगर इस रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करता है तो फिर आपको एक बड़ी तेज़ी की उम्मीद कर सकता है। तो इन लेवल को दोस्तों आप वॉच आउट कीजिए और आप अपना स्टडी कंडक्ट कीजिए, उसके बाद ही दोस्तों किसी भी तरह का कोई डिसीजन लीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूले, और चैनल पे नए हैं तो ऐसी जेन्युइन इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और अभी तक आपने हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप telegram channel भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, thank you again for watching this video.